मित्रों, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. मित्रों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं फरवरी 2022 में कौन-कौन सी एकादशी पड़ने वाली है, साथ ही उन एकादशी का महत्व क्या है और इस व्रत के नियम क्या है, सावधानी क्या आपको बरतनी चाहिए। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण जानकारी मिल पाए फरवरी 2022 के एकादशी के बारे में। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा जरूर लिखें। जैसा कि आप सभी जानते हैं, भारतीय ज्योतिष पंचांग में एक माह में दो पक्ष होते हैं, पहला कृष्ण पक्ष, दूसरा शुक्ल पक्ष। दोनों पक्षों में जो एकादशी तिथि होती है उसी दिन एकादशी का व्रत रखा जाता है। एकादशी अर्थात 11, अर्थात दोनों पक्षों की 11वीं तिथि को एकादशी का व्रत रखा जाता है और इस व्रत का पारण द्वादशी तिथि को किया जाता है। आइए अब पहले जान लेते हैं फरवरी 2022 में एकादशी कब कब रहने वाली है। पहली एकादशी फरवरी 2022 में रहने वाली है जया एकादशी। एकादशी तिथि प्रारंभ होगी शुक्रवार 11 फरवरी 2022 को दिन के एक बजकर सैंतालीस मिनट से और एकादशी तिथि की समाप्ति होगी शनिवार 12 फरवरी के दिन में तीन बजकर पचपन मिनट पर। अब चूंकि एकादशी तिथि में सूर्योदय किस दिन हो रहा है, शनिवार 12 फरवरी को हो रहा है, तो इसी दिन यानी कि शनिवार 12 फरवरी के दिन जया एकादशी का व्रत रखा जाएगा और रविवार 13 फरवरी को द्वादशी तिथि रहेगी और इस दिन आप पारण कर सकते हैं। ये तो हो गई पहली एकादशी जया एकादशी के बारे में। अब फरवरी 2022 में दूसरी एकादशी रहेगी विजया एकादशी। एकादशी तिथि प्रारंभ होगी शनिवार 26 फरवरी को दिन के आठ बजकर तीस मिनट से और एकादशी तिथि की समाप्ति होगी रविवार 27 फरवरी को सुबह सूर्योदय से पहले छह बजकर नौ मिनट पर। अब चूंकि एकादशी तिथि ज्यादातर समय शनिवार 26 फरवरी को ही है, क्योंकि आठ बजकर तीस मिनट से एकादशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी दिन के, तो लगभग पूरे ही दिन और पूरी रात्रि में शनिवार 26 फरवरी को ही एकादशी तिथि रहेगी, तो इसी दिन एकादशी का व्रत रखा जाएगा और रविवार 27 फरवरी को द्वादशी तिथि रहेगी, इसमें आप पारण कर सकते हैं। आइए अब कुछ सावधानियों के बारे में जान लेते हैं जो एकादशी तिथि को रखनी चाहिए, चाहे आप व्रत करते हो तब भी, ना करते हो तब भी। पहला, घर के परिवार के सदस्य कोई भी हो वो चावल इस दिन नहीं खाना चाहिए। एकादशी तिथि को चावल खाना शास्त्रों में वर्जित है। मांस मदिरा का सेवन तो बिल्कुल भी ना करें, किसी भी सदस्य को इसकी अनुमति नहीं होती है।
प्याज लहसुन का उपयोग घर में ना करें तो अति उत्तम, चाहे आपके यहाँ कोई व्रत कर रहा हो तब भी, ना कर रहा हो तब भी। अगर आप व्रत करते हैं तो आपको इस बात का खास तौर पर ध्यान रखना है कि आपको मन शांत रखना है, किसी की शिकायत करने से, निंदा करने से आपको बचनी चाहिए। किसी की बारे में ज़्यादा मत सोचें, अपना ध्यान सिर्फ और सिर्फ अपने भक्ति पर लगाएं, ये सबसे ज़्यादा उत्तम रहता है एकादशी व्रत के लिए। तो मित्रों, उम्मीद है मुझे एकादशी फरवरी 2022 में जो जो भी रहने वाला है उसके लिए आपको संपूर्ण जानकारी मिल पाई होगी। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहे Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।